हाँ जी बच्चे लोग, वेलकम टू डाउटनट। कैसे हैं आप सब? हाँ मुझे पता है आप सब बहुत अच्छे हैं, बहुत मजे में हैं, बहुत खुश हैं, लेकिन आप कभी ये नहीं बताते कि आपकी पढ़ाई कैसी चल रही है। जल्दी से फटाफट कमेंट्स में बता दीजिए कि आपकी पढ़ाई कैसी चल रही है। हम्म, जल्दी से बता दीजिए। चलिए ठीक है, फिर अपनी क्लास यहाँ पर हम शुरू करते हैं। ओके, लेकिन उससे पहले क्या करना है आपको? आपको इस वीडियो को फटाफट से अपने दोस्तों के साथ क्या करना है, शेयर करना है, इसको लाइक करना है, और जो बच्चे नए जुड़े हैं उनको क्या करना है, इस चैनल को सब्सक्राइब करना है। पास में एक बेल का आइकन होता है, उसको क्या करना है, प्रेस करना है, तभी तो आपको नोटिफिकेशंस मिलेंगे, राइट? तो बच्चा लोग, मैं हूं विजेता, आपकी बायोलॉजी टीचर, और हम यहाँ पर बात कर रहे थे अपने बायोलॉजी के चैप्टर्स के बारे में। तो कौन सा था हमारा चैप्टर जो चल रहा था, जल्दी से बता दीजिए कमेंट में। हाँ बता दीजिए कौन सा चैप्टर था। यस, हमारा चैप्टर था प्राणी जगत, यानी कि एनिमल किंगडम के बारे में हम बात कर रहे थे। चलो अपने इस लेक्चर को आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं कि आज हम क्या बात करेंगे। हम्म, आज हम पढ़ेंगे संघ एस्केल्मिथीज यानी कि गोल कृमि, और दूसरा संघ है संघ एनेलीडा। ये दो हैं जिनके बारे में आज हम बात करेंगे, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, और आगे बढ़ने से पहले हमें क्या करना है, अपनी सीट की बेल्ट को फटाफट से कस के बांध लीजिए, क्योंकि आपको ना इधर देखना है ना उधर देखना है, सिर्फ और सिर्फ स्क्रीन पे देखना है, ठीक है। आपको क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई करनी है, ठीक है। चलो फटाफट से रिकैप देख लेते हैं कि लास्ट क्लास में हमने क्या बात करी थी। तो हमने लास्ट क्लास में क्या बात करी थी भाई, फाइलम टीनोफोरा के बारे में हमने बात करी थी सबसे पहले, ठीक है। तो टीनोफोरा में हमने क्या देखा कि इनका जो आवास होता है वो समुद्री जल होता है, ठीक है ना। फिर ये अखरोट के शेप के होते हैं, इसी वजह से इनको सी अखरोट कहा जाता है या सी वॉलनट। हम्म, दूसरा कॉम जेली भी कहते हैं इसको, क्योंकि इस तरीके की एक संरचना यहाँ पर मौजूद होती है, ठीक है। इस तरीके की संरचना मौजूद होती है जिसकी वजह से ये कॉम जेली इसे कॉम से रिजेंबल करता है, इसलिए, ठीक है, ओके। अब अगर शरीर की संरचना की बात करते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर जो संगठन होता है वो उत्कीय स्तर का होता है, यानी कि उत्कों से हो, उत्कीय स्तर का होता है, टिश्यू लेवल का होता है, क्योंकि यहाँ पे कोशिकाएं एक दूसरे से जुड़ी हुई होती हैं, है ना, ठीक है। अगर हम सममिति देखें तो किसी भी अक्ष पे, अक्ष से काटने पर क्या होता है, बराबर भागों में दिखेगा ये, ठीक है। कैसे दिखेगा, बराबर भागों में, इसीलिए क्या है ये अरीय सममिति, ठीक। चलिए आगे बात करते हैं। जीव क्या होते हैं यहाँ पर, इन जीवों में क्या होता है, जो भ्रूण विकसित होता है वो दो भ्रूणीय स्तर पर होता है। इसका मतलब दो लेयर है वहां पर, कौन सी लेयर है, एक्टोडर्म और एंडोडर्म, जिसकी वजह से इसका नाम क्या है, द्विकोरिक।
ठीक है ना, ठीक है जी। फिर हमने क्या देखा था, इसके कुछ विशेष गुण के बारे में बात करी थी कि इसमें कोई विशेष गुण है। तो यहाँ पर जीव संदीप्ति यानी कि प्रकाश उत्सर्जित करते हैं ये, ठीक है, ओके। जैसे मैंने बताया था कि क्या होता है भाई, इस तरीके से अगर कोई क्या है, कोई पारदर्शी जीव है, उसमें अगर लाइट क्या होती है, पास होती है, तो वो कलरफुल लाइट्स बिखेरते हैं, जैसे कि प्रिज्म, है ना। चलो यहाँ पर पारदर्शी संरचना होती है, ठीक है, जिसकी वजह से क्या होता है, जो लाइट होती है वो कलर्स में डिस्पर्स हो जाती है, हाँ। और अंतः और अंतरा कोशिकीय जीव होते हैं, ये ये भी हमने बात करी थी। ये क्या होते हैं, द्विलिंगी जीव होते हैं, यानी कि इसमें नर और मादा दोनों होते हैं, ठीक है, एक ही शरीर में होते हैं, ये भी बोला था हमने। फिर जो युग्मक होते हैं वो जल में छोड़ दे दिए जाते हैं, जहां पर जल के अंदर उनका संलयन हो जाता है, ठीक है ना। फिर निषेचन की जो क्रिया है वो बाह्य निषेचन है, क्योंकि हम बात कर रहे हैं कि भाई जल में क्या हो रहा है, संलयन हो रहा है उनके युग्मकों का, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। फिर दूसरा फाइलम था, दूसरा संघ था कौन सा, प्लेटीहेल्मिन्थेस, जिनको हम चपटे कृमि कहते हैं, चपटे कृमि, ठीक है। तो यहाँ पर इनके बारे में हमने क्या बात करी थी भाई कि पृष्ठ भाग जो होता है इनका चपटा होता है, इसीलिए इनको चपटे कृमि कहते हैं। चलो अगर इनके आवास की बात करते हैं तो आवास क्या है, जलीय भी है और स्थलीय भी है, ठीक है। और स्थलीय कैसा है, परजीवी के रूप में है, ठीक है। कभी कभी ये परजीवी के रूप में भी पाया जाता है कि किसी मनुष्य या फिर किसी पौधे के ऊपर ही मिल जाता है, ठीक है। वहां पर क्या होता है, उसके ऊपर रहता है, मजे से उसके हिस्से खाना पानी खाता है, कभी कभी उसको इतना परेशान कर देता है कि उसकी मृत्यु हो जाती है, तो कभी कभी ये खतरनाक भी हो जाते हैं, ठीक है ना, ठीक है। अगर हम शरीर के अंग की बात करें तो अंग स्तर का यहाँ पर संगठन मौजूद होता है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर अंग मौजूद है। फिर सममिति की बात करें तो द्विपार्श्व सममिति है, ठीक है। एग्जाम्पल हम प्लेनारिया को ले सकते हैं, ठीक है, ठीक है। उसके बाद अगर बात करते हैं भ्रूणीय स्तर की, तो यहाँ पर तीन लेयर मौजूद है और इसी वजह से क्या होता है, ये त्रिकोरकी होता है, यानी कि एक्टोडर्म, मीजोडर्म और एंडोडर्म तीनों मौजूद है यहाँ पे लेयर्स। चूषक मौजूद होते हैं जो भोजन को अवशोषित करता है, ठीक है। इससे पहले हम ये पढ़ना भूल गए थे, मुझे याद आ गया कि यहाँ पे लार्वा अवस्था होती है और अप्रत्यक्ष परिवर्धन होता है, <laughs> ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, ओके ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं, है ना। और आप क्या बात करेंगे आज हम नए टॉपिक के बारे में, नए संघ के बारे में, नए फाइलम के बारे में। कौन सा है आज का फाइलम हमारा? एस्केल्मिन्थीज, या फिर जिनको हम क्या बोलते हैं, गोल कृमि बोलते हैं, ठीक है। तो चलो देख लेते हैं, देखने से ही कैसा लग रहा है ना ये, अजीब सा, इसको सांप मत समझ लेना, ठीक है। चलो तो जब हम इन जीवों को देखते हैं तो क्या होता है भाई, ये गोल है, देखो दिख रहे हैं, ये गोल है, है ना। तो ये इसी वजह से ये क्या है, गोल कृमि कहलाते हैं, गोल कृमि, ठीक है, गोल कृमि कहा जाता है इनको, ठीक, ओके। जब इनके आवास के बारे में हम बात करते हैं, अगर हम इनके आवास को देखते हैं तो आवास क्या है भाई, इसका आवास क्या है, जलीय भी है, जलीय, स्थलीय भी है, और ये परजीवी के रूप में भी पाए जाते हैं, ठीक है, परजीवी के रूप में भी पाए जाते हैं। अच्छा, एक और बात कि इनको हमने गोल कृमि कहा, तो कोई तो रीजन होगा कि जिसकी वजह से हमने इन्हें गोल कृमि कहा। हाँ, अगर हम गोल कृमि की बात करते हैं, अगर हम इनका अनुप्रस्थ काट करते हैं, इसका मतलब अगर हम यहाँ से काटते हैं, ठीक है, अगर सपोज ये क्या है, ये एस्केल्मिन्थीस है या कोई गोल कृमि है, इसको मैं यहाँ से काटूंगी ना, ऐसे काटूंगी, अनुप्रस्थ काट करूंगी, ठीक है, तो ये कैसा दिखाई देगा मुझे, गोल दिखाई देगा, है ना, इसलिए ये क्या है, गोल कृमि है। मतलब इसका जो अनुप्रस्थ काट है, अनुप्रस्थ काट, इसके बाद हमें कैसे गोल दिखेंगे, ये गोल दिखते हैं, दिखते हैं, ठीक है। अनुप्रस्थ काट के बाद ये हमको कैसे दिखते हैं, गोल दिखते हैं, ठीक। और आवास क्या हो गया इनका, जलीय, स्थलीय और परजीवी के रूप में, ओके। चलो आगे बढ़ते हैं। आगे अगर हम इनके वर्गीकरण की बात करते हैं तो वर्गीकरण के हिसाब से, तो वर्गीकरण के हिसाब से क्या है यहाँ पर, अंगतंत्र, अंगतंत्र स्तर का संगठन मौजूद होता है, क्योंकि यहाँ पर अंग मौजूद है, ठीक है, यहाँ पर क्या है, अंग मौजूद है, ठीक है, पाचन तंत्र हो गया, उत्सर्जन तंत्र हो गया, ये यहाँ पे मौजूद है, ठीक है, इसी वजह से। चलो अगर हम सममिति की बात करते हैं तो यहाँ पर कौन सी सममिति पाई जाती है, सममिति द्विपार्श्व, द्विपार्श्व सममिति पाई जाती है यहाँ पर, ठीक है। चलो अब इसकी भ्रूणीय अवस्था के बारे में अगर हम बात करते हैं, ठीक है, इसकी भ्रूणीय अवस्था के बारे में अगर हम बात करते हैं कैसी पाई जाएगी बताओ, भ्रूणीय अवस्था जल्दी से बताओ कैसी भ्रूणीय अवस्था पाई जाएगी इसकी, बताओ जल्दी से। हाँ बताओ बताओ जल्दी से कैसी पाई जाएगी। चैटिंग नहीं करनी है ज्यादा, पढ़ाई पे ध्यान देना है क्योंकि आप यहाँ पढ़ने आए हो ना। हम्म फिर जल्दी बताओ कैसी यहाँ पे भ्रूणीय अवस्था पाई जाती है। तो यहाँ पर क्या होता है, भ्रूणीय परिवर्धन में, भ्रूणीय परिवर्धन के दौरान क्या होता है, यहाँ पर तीन भ्रूणीय स्तर का निर्माण होता है। ठीक है, तीन भ्रूणीय स्तर का निर्माण हो रहा है यहाँ पे। ठीक है, इसका मतलब तीन जर्म लेयर्स हैं यहाँ पर, जर्म लेयर्स। ठीक है, और तीन जर्म लेयर है, इसका मतलब ही क्या हुआ, त्रिकोरिक हुआ, त्रिकोरिक, त्रिकोरिक जीव हुआ ये। कौन कौन सी हुई यहाँ पे, एक्टोडर्म, मीजोडर्म और एंडोडर्म, तीनों मौजूद है यहाँ पे, इसलिए क्या हो गया, त्रिकोरिक हो गया ये। ठीक है ना, चलो आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर अगर हम पाचन तंत्र की बात करते हैं, ठीक है, यहाँ पर इनके पाचन तंत्र की बात कर रहे हैं। पाचन तंत्र के बारे में अगर हम बात करते हैं तो भाई यहाँ पर क्या होता है, पाचन तंत्र। तो यहाँ पर दो छिद्र होते हैं, ठीक है, दो छिद्र पाए जाते हैं, एक किसके लिए, अंतःग्रहण के लिए, और दूसरा किसके लिए, उत्सर्जन के लिए। ठीक है, एक किसके लिए है, अंतःग्रहण के लिए, और दूसरा किस लिए है, उत्सर्जन के लिए है। ठीक है, तो यहाँ पे दो छिद्र पाए जा रहे हैं। इसका मतलब भाई हमने क्या बात करी थी, जहां पर दो छिद्र पाए जाते हैं तो उनका पाचन तंत्र कैसा होता है, पूर्ण होता है। तो यहाँ पर पाचन तंत्र कैसा है, पूर्ण है। ठीक है, तो यहाँ पाचन तंत्र कैसा है, पूर्ण है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। ठीक, आगे बात करते हैं हम किसके बारे में, कूटगुह्य प्राणी है ये। क्या है, कूटगुह्य प्राणी है ये, कूट गुह्य।
कूट गुहीय प्राणी, ठीक है। इसका मतलब यहाँ पर जो गुहा का निर्माण हुआ है, गुहा का निर्माण हुआ है वो क्या हुआ है, या तो एक्टोडर्म के टूटने से या मीजोडर्म के टूटने से या एंडोडर्म के टूटने से, इसलिए क्या है ये कूट गुहीय प्राणी है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। या तो एक्टोडर्म, मीजोडर्म या एंडोडर्म के टूटने से, ठीक है ना। हाँ चलो अब इसके उत्सर्जन तंत्र की बात करते हैं हम कि यहाँ पर क्या होता है, उत्सर्जन तंत्र भी मौजूद होता है, ठीक है। उत्सर्जन तंत्र की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर जो उत्सर्जन तंत्र मौजूद है उसका नाम क्या है, प्रोटोनेफ्रेडिया, ठीक है, प्रोटोनेफ्रेडिया, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं, रेनेट, जो किसके द्वारा होता है, रेनेट कोशिका के द्वारा होता है, रेनेट कोशिका के द्वारा होता है, ठीक है। चलो अब यहाँ पर अगर हम इनकी पेशियों की बात करते हैं तो कौन सी पेशी मौजूद होती है भाई यहाँ पर, हाँ यहाँ पर पेशियां क्या होती है, पे, पेशियां ग्रसनी, ठीक है, पेशियां ग्रसनी यहाँ पर होता है, ठीक होती है। उसके बाद ये क्या होता है, अगर हम इन जीवों की बात करते हैं तो ये जीव कैसे होते हैं, हम्म ये जीव होते हैं एक लिंगी जीव, एक लिंगी जीव या प्राणी होते हैं। इसका मतलब यहाँ पर नर और मादा जो है वो अलग-अलग शरीर में मौजूद होते हैं। जो नर और मादा है अलग-अलग शरीर में है, ठीक है ना, करेक्ट, बिल्कुल। चलो ठीक है, लेकिन यहाँ पर यह भी याद रखनी, जो मादा होती है ये शरीर में बड़ी होती है और नर क्या होता है, छोटा होता है, ठीक है। जो मादा है शरीर में बड़ी है और नर क्या है, शरीर में छोटा है। ये क्या है, ये मादा है, ये क्या है, नर है, ठीक है ना। चलो अब अगर हम इनके जनन की बात करते हैं, ठीक है, कि इनमें जनन किस प्रकार का होता है।
अगर हम जनन की बात करते हैं तो इनमें लैंगिक जनन होता है, लैंगिक जनन होता है, ठीक है। इसके साथ साथ यहाँ पे अप्रत्यक्ष परिवर्धन होता है, जिसका मतलब यहाँ पर जो लार्वल स्टेज है, ठीक है, वो मिलेगी आपको देखने के लिए, ठीक है। यहाँ पर क्या है, अप्रत्यक्ष परिवर्धन, मतलब यहाँ आपको क्या मिल रहा है, लार्वा अवस्था देखने को मिल रही है, ठीक है। चलो अगर हम इसके एग्जाम्पल का बात करते हैं, ठीक है, अगर हम इसके एग्जाम्पल को देखते हैं तो इसमें कौन से एग्जाम्पल आते हैं भाई? हाँ, इसके एग्जाम्पल है, पहला तो अपना हो गया एस्कैरिस, दूसरा क्या हो गया वुचरेरिया, ठीक है, वुचरेरिया। अगर आपको मालूम हो तो एस्कैरिस और वुचरेरिया दोनों क्या करते हैं, बहुत ही भयंकर भयंकर बीमारियां करते हैं, है ना। एस्कैरिस हमारे पेट में पहुंच जाता है और बीमारी फैलाता है, हम्म, और जो वुचरेरिया होता है क्या करता है, अगर आपने देखा हो कभी किसी आदमी का या औरत का या किसी का भी पैर क्या होता है, बहुत भारी हो जाता है, बहुत मोटा हो जाता है। देखा है कभी ऐसे, नोटिस किया है कभी आप लोगों ने? हम्म, बताओ जल्दी जल्दी, नोटिस किया है आप में से किसी ने? बता तो दो यार कमेंट में। हाँ, तो वहां पे क्या होता है, जब ये वचुरेरिया जो होता है क्या करता है, वहां पे जब संक्रमित करता है किसी भी पर्सन को तो उसका पैर क्या हाथी पांव बन जाता है, हाथी जैसा पांव, हाथी पांव बीमारी सुनी है आपने, है ना, क्या बोलते हैं उसको, एलिफेंटिएसिस, ठीक है, हाथी पांव जो बीमारी होती है वो इस वचुरेरिया की वजह से होती है। हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं, जिसके बारे में आगे चल के पढ़ेंगे, ठीक है। चलो थोड़ा देख लेते हैं कि भाई अब ये जो है लाइंस हमसे क्या कहना चाहती हैं, हाँ आपके बुक की लाइंस। तो ये कह रही है एस्केल्मिन्थीज या गोल कृमि अनुप्रस्थ काट में गोलाकार होते हैं। ये मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ कि इस तरीके से है, इसको काटेंगे तो ये कैसा दिखाई देगा, गोल दिखाई देगा। हम्म, इसीलिए इन्हें गोल कृमि कहते हैं, ठीक है ना। ये मुक्त जीवी होते हैं, जलीय होते हैं अथवा स्थलीय तथा पौधों एवं प्राणियों में भी, प्राणियों में परजीवी भी होते हैं। ये भी मैंने बताया था कि भाई ये मुक्त जीव फ्रीली, फ्री लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं ये एक्चुअली में, कि भाई कहाँ मिलेंगे आपको, वाटर में भी मिल रहे हैं, हैं और अपना सरफेस पे भी मिल रहे हैं सॉइल की, ठीक है, पौधे और प्राणियों में भी मिल रहे हैं, परजीवी के यानी पैरासाइट के रूप में मिल रहे हैं, ठीक है।
ये द्विपार्श्व सममिति इनमें मौजूद होती है, त्रिकोरिक होते हैं, कुछ प्रगुही प्राणी होते हैं, ठीक है। इनका शरीर संगठन अंग तंत्र स्तर का होता है, यानी कि यहाँ पे अंग मौजूद होते हैं, क्योंकि हमने जनन की भी बात करी थी, हमने पाचन की भी बात करी है और हमने उत्सर्जन की भी बात करी है, तो इसका मतलब ये तो तंत्र यहाँ मौजूद है, तभी तो तंत्र मौजूद है। इसका मतलब क्या है कि भाई यहाँ पर अंग तंत्र स्तर का संगठन मौजूद है, ठीक है ना, ऑर्गन लेवल ऑर्गेनाइजेशन यहाँ प्रेजेंट है, ठीक है। अंग तंत्र मतलब ऑर्गन, यहाँ पे organ system, organ system level organisation, ठीक है, यहाँ पर मौजूद होता है। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। आहार नाल पूर्ण होती है, ठीक है, यानी कि इनमें कौन सा पाचन तंत्र कैसा है, इनका पूर्ण वाला है, क्योंकि इनके पास दो छिद्र हैं भाई, एक से खाना खा रहे हैं और एक से उत्सर्जित कर रहे हैं, तो दो हो गए, दो हो गए तो इसका मतलब इनके अंदर कोई नली मौजूद होगी जो उनके मुंह से लेके जो इनका क्या बोलते हैं उत्सर्जन तक का जो है पूरा कार्यक्रम ये करती होगी, ठीक है, जिन्हें जिसमें सुपरिवर्धित पेशीय ग्रसनी मौजूद होती है, ठीक है। हमने यहाँ पे बात करी थी ना कि यहाँ पर क्या होती है, पेशीय ग्रसनी मौजूद होती है, है ना, ठीक है। इनमें उत्सर्जन नाल प्रोटोनो प्रोटोनोफ्रिडिया होती है, ठीक है। इसके अंदर जो कोशिका होती है उसे रेनेट कोशिका कहते हैं, ठीक है, उसे क्या कहते हैं, रेनेट कोशिका कहते हैं। उत्सर्जन छिद्र के द्वारा अपशिष्ट पदार्थों को शरीर से बाहर निकाल देते हैं, ठीक है। उत्सर्जन का काम किससे होता है भाई, दूसरे छिद्र से होता है, एक से वो खाना खा रहे हैं, एक से निकाल रहे हैं, है ना। संघ के प्राणी एक लिंगी होते हैं, ठीक है, और जो मादा होती है वो नर से बड़ी होती है। एक लिंगी मतलब नर और मादा अलग अलग है, ठीक है, क्या है, अलग अलग है, ठीक है ना। हम्म चलो, इनमें निषेचन आंतरिक होता है, ठीक है, इनमें क्या है, निषेचन आंतरिक है। एग्जाम्पल देख सकते हैं हम, एस्कैरिस, वुचेरेरिया और एनसाइक्लोस्टोमा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब हमारे पास एक और संघ आता है इसके बाद, जिसका नाम है annelida, यानी कि phylum annelida के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। मुझे उम्मीद है कि यही संघ एस्केल्मिथीज या जिनको हम गोल कृमि कहते हैं, इसको समझने में आपको दिक्कत नहीं हुई होगी, हाँ, क्योंकि पूरे ही बहुत आसान से शब्दों में यहाँ पर बताया गया है इसके बारे में। आप बोलो तो मैं दोबारा बता सकती हूँ एक बार फटाफट से। देखिए क्या एक बार फिर से, चलो देख लेते हैं। चलो, इन्हें क्या बोलते हैं हम, गोल कृमि बोलते हैं, क्योंकि इनका अनुप्रस्थ काट करने पर ये गोल दिखते हैं हमें, हाँ।
आवास जलीय है, स्थलीय है और परजीवी के रूप में भी होता है इनमें। अंगतंत्र स्तर का संगठन है क्योंकि यहाँ अंगतंत्र मौजूद है, है ना। सममिति द्विपार्श्व सममिति पाई जाती है इनमें। भ्रूणीय अवस्था यहाँ पे तीन जर्म लेयर में होती है, मतलब एक्टो, मीजो और एंडोडर्म तीनों मौजूद हैं, इसलिए क्या होता है, ये त्रिकोरिक होते हैं। हम्म पाचन तंत्र क्या है, दो छिद्र होता है, अंतःग्रहण और उत्सर्जन, जिसका मतलब यहाँ पाचन तंत्र कैसा है, पूर्ण है। कूटगुह्य प्राणी होते हैं, जिसका मतलब है कि जो गुहा का निर्माण हो रहा है एक्टोडर्म, मीजोडर्म या एंडोडर्म के टूटने से हो रहा है। हम्म ठीक है। फिर उत्सर्जन तंत्र प्रोटोनेफ्रेडिया कहलाता है, जो किसके द्वारा होता है, रेनेट कोशिका के द्वारा होता है। ठीक, और यहाँ पर इसके जो है पाचन तंत्र में क्या होता है, पेशिया ग्रसनी मौजूद होती है। ठीक है, एक लिंगी जीव होते हैं, यानी कि नर और मादा अलग अलग है। अब जो मादा होती है वो नर से शरीर में बड़ी होती है। जनन कैसा है, लैंगिक जनन है। ठीक है, और कैसा है ये जनन, आंतरिक है, यानी कि इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है यहाँ पर। फिर अप्रत्यक्ष परिवर्धन होता है, मतलब कि लार्वा अवस्था यहाँ पर पाई जाती है। ठीक, अब यहाँ पर एग्जाम्पल्स देखते हैं तो एस्कैरिस और विचरेरिया यहाँ पे दो एग्जाम्पल्स हैं इसके मेन। चलो अब हम फाइलम एनेलिडा के बारे में बात करते हैं। तो अगर हम फाइनल phylum एनेलिडा के बारे में अगर बात करते हैं तो कैसे जीव होते हैं ये जल्दी से बता दो कमेंट में फटाफट। सारा तो मैं ही बोलती रहती हूँ, कभी खुद भी तो कोई जवाब आगे चल के दिया करो। हम्म क्यों, फटाफट से जवाब दे दो। और बीच बीच में याद दिलाती हूँ, वीडियो को लाइक करना मत भूला करो। हाँ चलो बढ़ते हैं आगे और देखते हैं कि भाई सबसे पहले इसके अगर कुछ सामान्य लक्षणों की बात करते हैं तो ये क्या होते हैं, जलीय जीव होते हैं, स्थलीय भी होते हैं और परजीवी भी होते हैं। हम्म क्या है ये, जलीय जीव भी होते हैं, ठीक है, ये लवणीय और अलवणीय, ठीक है, दोनों जल में ये पाए जाते हैं। ठीक, और स्थलीय भी होते हैं, ये परजीवी भी होते हैं। ठीक है, चलिए अब अगर इसके हम किसकी बात करते हैं, संगठन की बात करते हैं कि यहाँ पर कैसा संगठन पाया जाता है, तो भाई यहाँ पर अंग मौजूद होते हैं। ठीक है, यहाँ पर अंग मौजूद होते हैं, इसलिए अंग स्तर का संगठन पाया जाता है।
ठीक है, चलो ठीक है। अब यहाँ पर सममिति की बात करते हैं तो सममिति कैसी है यहाँ पर? हाँ, सममिति कैसी है यहाँ पर? द्विपार्श्व, द्विपार्श्व सममिति पाई जाती है। ठीक है, अगर इनकी गुहा के बारे में हम बात करते हैं तो ये कैसे प्राणी होते हैं? हाँ, कैसे प्राणी होते हैं जल्दी से बताओ। अगर हम इसकी गुहा के बारे में बात करते हैं तो ये क्या होते हैं? प्रगुहीय प्राणी होते हैं। ठीक है, इसका मतलब कि जो है, जो गुहा का निर्माण किससे हुआ होता है? मीजोडर्म से, मीजोडर्म से निर्माण। ठीक है, फिर अगर हम देखते हैं तो ये क्या होता है भाई, यहाँ पे तीन जर्म लेयर मौजूद होती है, तीन जर्म लेयर मतलब एक्टोडर्म, मीजोडर्म और एंडोडर्म, ये तीनों यहाँ पे मौजूद हैं। ठीक है, जिसकी वजह से क्या है ये त्रि, मुझे लगा मैं रबड़ से मिटा रही हूँ, त्रिकोरिक, ठीक है, जीव होते हैं ये। ठीक है, चलो अब ये क्या होते हैं, ये जीव सेगमेंटेड होते हैं। ठीक है, ये जीव क्या होते हैं? सेगमेंटेड, इसका मतलब यहाँ पर खंडी भवन पाया जाता है। ठीक है, खंडी भवन जैसा इनका, खंडी भवन इनका शरीर होता है, यानी कि सेगमेंटेड होता है। हम्म, चलो उसके बाद अगर हम बात करें मांसपेशियों के बारे में, इसकी इसकी मांसपेशियों के बारे में अगर हम बात करते हैं, मांसपेशियां, हाँ, तो मांसपेशियों के बारे में बात करें तो दो प्रकार की होती हैं। ठीक है, कौन कौन सी हो गई दो प्रकार की? जल्दी से कमेंट में बताओ कौन कौन सी होती है दो प्रकार की, फटाफट से बता दो कमेंट में, जल्दी जल्दी जल्दी। हम्म, तो भाई पहली होती है अनुदैर्ध्य ठीक है, और दूसरी कौन सी हो गई? वृत्ताकार। ये दो तरीके की क्या होती है? मांसपेशियां होती हैं यहाँ पर। तो चलो फटाफट से बता देती हूँ कि भाई दोनों मांसपेशियों में क्या है। तो जो अनुदैर्ध्य होती है ना, तो ये अगर किसी का शरीर है तो इस तरीके की पाई जाती है उसकी स्किन पे, ठीक है, इस तरीके से पाई जाती है। और अगर वृत्ताकार है तो उसमें कैसी पाई जाएगी? इस तरीके से, ठीक है। ऐसी किसमें पाई जाती है? केचुए में पाई जाती है। और ऐसी किसमें पाई जाती है? किसमें पाई जाती है? फटाफट से कमेंट में बताओ। हम्म, चलो आगे बढ़े। जोंक होती है, जोंक भी हो गई, और निडेरिया है ना, रुको, अरे कहाँ गया, ये रहा, ठीक है। ये किसमें पाई जाएगी? या फिर केचुए में, और ये नेरिस में, नेरिस और ये केचुए में। मुझे निडेरिया निडेरिया याद आ रहा था। चलो ठीक है, है ना, आगे बढ़ते हैं। चलो आगे आप किसकी बात करते हैं? इसके तंत्रिका तंत्र की अगर हम बात करते हैं, चलो कौन सा नंबर है ये? सेवन, ये हो गया एट। तंत्रिका तंत्र की अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो भाई अगर हम इसका शरीर बनाते हैं कि मान लो ये इसका क्या है, शरीर है, ठीक है, इसका शरीर है ये, तो यहाँ पर क्या होता है, इस तरीके से एक कोशिकाओं का गुच्छा होता है। क्या होता है ये? कोशिका का गुच्छा, कोशिका गुच्छा, कोशिका गुच्छा, ठीक है, जिसको क्या बोलते हैं हम, वो भी लिख लो आप, जिसको कोशिका गुच्छा, तो जिसको बोला हमने तंत्रिका गुच्छ, ठीक है, तंत्रिका गुच्छ बोला हमने इसको। चलो ठीक है, अब ये जो होती है ना, इससे इस तरीके से तंत्रिकाएं निकली होती हैं, ठीक है, इस तरीके से तंत्रिकाएं निकली होती है। इसको क्या बोलते हैं हम? ये जो तंत्रिकाएं निकली होती हैं, फटाफट से कमेंट में बता दीजिए इसको क्या बोलते हैं हम, जल्दी से बता दीजिए क्या बोलेंगे इसको हम। इस तरीके से चैटिंग ही करते रह जाओगे तो ऐसे ही रह जाओगे।
एक बात ना हंसी में लेके मत जाना, सच बताती हूँ कि यहाँ जो आप लोग चैटिंग करते रहते हो ना, हाँ, तो आगे चल के ना, आगे चल के चार पांच साल बाद आप लोग पता है क्या होगा कि ठीक है जो लड़कियां नहीं पढ़ेंगी ना उनकी क्या होगी, उनको तो घर वाले शादी कर देंगे कि भाई लड़कियों को तो क्या देखते हैं शादी करने से पहले कि हाँ अगर लड़की खूबसूरत है ना तो उसकी शादी कर दो, ठीक है। लेकिन लड़कों के साथ क्या दिक्कत होती है, भाई लड़का कमाऊ है या नहीं है, यही देखते हैं ना। तो अभी पढ़ाई नहीं करोगे ना, अभी इन सब चीजों में लग जाओगे, ठीक है, इंस्टा आईडी दे दो, ये आईडी दे दो, वो आईडी दे दो, तो चार पांच साल बाद पता चलेगा फिर जब आपसे पूछा जाएगा आप कितना कमाते हो। तो इसीलिए पढ़ाई पे ध्यान दे दो और फटाफट से इसका आंसर दे दो। इसको क्या बोलते हैं, ये जो यहाँ से तंत्रिका निकली हुई होती है इसको बोलते हैं हम तंत्रिका रज्जु, ठीक है, तंत्रिका रज्जु बोलते हैं। अब ये जो तंत्रिका रज्जु होती है ना, इसमें से भी छोटी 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 इस तरीके से निकली हुई होती है कोशिकाएं, ऐसे करके ऐसे करके निकली हुई होती है। अब ये जो लाल लाल मैंने बनाई है छोटी छोटी सी कोशिकाएं, इनको क्या बोलते हैं हम? हाँ, इनको बोलते हैं तंत्रिका कोशिकाएं, तंत्रिका कोशिकाएं, ठीक, ओके, इनको बोलेंगे हम तंत्रिका कोशिकाएं। इसका मतलब कि इनका तंत्रिका तंत्र तीन पार्ट से बन, मिलके बना हुआ है, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आगे बढ़ते हैं तो अगर हम यहाँ पर एक एग्जाम्पल देखते हैं, एग्जाम्पल देखते हैं कि भाई यहाँ पे एक्सेप्शन है कि जो जलीय जीव है, ठीक है, नेरिस, ठीक है, क्या है, नेरिस, इसमें एक संरचना पाई जाती है, मैं अलग कलर से लिख देती हूँ, इसमें एक संरचना पाई जाती है। क्या पाई गई यहाँ पर? एक संरचना पाई गई, ठीक है। संरचना कैसी संरचना है वो? पार्श्व पद होते हैं उसमें, पार्श्व पाद होते हैं उसमें, ठीक है। ये जो पार्श्व पाद होते हैं इनको हम क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं इनको? पैरापोडिया, ठीक है, पैरापोडिया बोलते हैं इसको, ठीक है। चलो छोटा सा स्ट्रक्चर बना के इसको समझा देती हूँ। उफ, ओ कहाँ चला गया?
देखो इस तरीके से, ठीक है, ये है। इसके बाहर क्या होता है, इस तरीके से एक संरचना होती है, ठीक है ना, ठीक है। ये क्या होगा, पार्श्व पाद होगा। ये क्या कहलाएगा, पार्श्व पाद कहलाता है, ठीक है। ये क्या होती है, एक स्पेशल स्ट्रक्चर होता है इस नेरिस के अंदर, पार्श्व पाद, ठीक है। अभी आगे जा बताऊंगी कि इसका यूज क्या होता है, ठीक। तो यहाँ पर ये क्या होते हैं, जलीय होते हैं और इसमें संरचना पाई जाती है जो इसमें गति करने में इसकी मदद करती है और रक्षा भी करती है, हम्म, ठीक है ना। चलो अगर इसके परिसंचरण तंत्र की हम बात करते हैं, परिसंचरण तंत्र की अगर हम बात करते हैं, ठीक है, तो परिसंचरण तंत्र का मतलब कि जो ब्लड है, इसमें रक्त है, वो कैसे क्या कर रहा है, फ्लो कर रहा है, कैसे जा रहा है, है ना। तो यहाँ पर हम रक्त की बात कर रहे हैं कि भाई ब्लड कैसे क्या कर रहा है, फ्लो कर रहा है। यहाँ पर क्या होती है, रक्त वाहिनियां होती हैं, रक्त वाहिनियां मौजूद होती हैं यहाँ पर, जिसका मतलब है भाई हम कह सकते हैं कि यहाँ पर जो परिसंचरण तंत्र है वो कैसा है, बंद है, है ना, बंद प्रकार का है, ठीक है। चलो अगर इसके अब हम पाचन तंत्र की बात करते हैं तो इसका पाचन तंत्र कैसा है भाई, इसका पाचन तंत्र यहाँ पर भी दो छिद्र मौजूद हैं, ठीक है। एक से क्या कर रहा है, वो खाना खा रहा है, ठीक है, अंतः ग्रहण कर रहा है, कर रहा है, और दूसरे से क्या कर रहा है, उत्सर्जन कर रहा है, ठीक है। इसका मतलब यहाँ कैसा है, पूर्ण, ठीक है, कैसा है, पूर्ण है, करेक्ट, बिल्कुल। चलो आगे बढ़ते हैं। आगे अगर हम इन जीवों की बात करते हैं कि भाई ये जीव कैसे होते हैं, एक लिंगी होते हैं, द्विलिंगी होते हैं, तो भाई ये जो जीव होते हैं ये क्या होते हैं, एक लिंगी भी होते हैं, ठीक है, और ये क्या होते हैं, द्विलिंगी भी होते हैं। अगर हम एक लिंगी की बात करते हैं तो यहाँ पर एग्जाम्पल क्या आता है, नेरिस, ठीक है। और अगर द्विलिंगी की बात करते हैं तो यहाँ पर एग्जाम्पल केंचुआ, ठीक है, केंचुआ या जोंक हो गई, ठीक है ना, तो ये दो हो गए। चलो अब एक लिंगी मतलब कि भाई इनके की एक जीव के अंदर क्या है कि एक ही है, या तो नर है या मादा है। द्विलिंगी का मतलब कि उसमें नर और मादा दोनों मौजूद हैं। तो केचुआ इसका सबसे बेस्ट और कॉमन एग्जाम्पल होता है, ठीक है, क्योंकि ये हर जगह मिल जाता है, जहाँ भी उपजाऊ जमीन होती है ना वहां आराम से देखने को मिल जाता है, जहाँ बारिश होती है ना वहां देखने को मिल जाता है। तो ये आगे आगे भी चल देता है और ये पीछे पीछे भी चल देता है। तो एक तरफ इसकी नर वाला पार्ट होगा, एक तरफ मादा वाला पार्ट होगा। चलो आगे बढ़ते हैं। अब क्या होता है भाई, अब अगर इसके हम उत्सर्जन अंग की बात करते हैं, कहाँ लिखे अब उत्सर्जन अंग, तो भाई क्या है वो? वृक्क, ठीक है, क्या है वो? वृक्क है, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पर एक और चीज भूल गए हम कि भाई जब हम यहाँ पर बात कर रहे हैं कि ये द्विलिंगी जीव है, ठीक है, तो इसका मतलब यहाँ पर जनन कैसा है? लैंगिक जनन है। जनन की अगर हम बात करते हैं तो लैंगिक जनन है कि भाई किसमें, क्योंकि एक लिंगी ये रहा, ठीक है, जिसमें एक नर है या एक मादा है, ये ऐसे, ठीक है ना, लैंगिक जनन है, क्योंकि यहाँ पे नर और मादा दोनों है ना, ऐसा थोड़ी है कि नर और नर ही नर है या मादा ही मादा है, नहीं ना। तो यहाँ पर जनन का कौन सा प्रकार है? लैंगिक है, क्योंकि यहाँ पर एक लिंगी जीव भी है और द्विलिंगी भी है, दोनों में क्या है कि भाई दोनों को ही जरूरत है एक दूसरे की। ऐसा नहीं है कि जो है नर अकेला बच्चे पैदा कर लेगा या मादा अकेले कर लेगी, नहीं, चाहे वो एक लिंगी है द्विलिंगी है, यहाँ पे जनन कैसा होगा? लैंगिक होगा। हम्म, चलो ये सब इसके बारे में बात हो गई है। अब थोड़ा देख लेते हैं कि भाई आपकी बुक क्या कहती है। आपकी बुक कहती है कि ये जलीय होते हैं, स्थलीय भी होते हैं, मुक्तजीवी भी होते हैं और पादपों तथा जंतुओं में परजीवी भी होते हैं, जो कि ऑलरेडी मैं आपको बता चुकी हूँ। द्विपार्श्व सममिति मिलती है यहाँ पर, ये त्रिकोरिक होते हैं, एक्टोमीजो एंडोडर्म तीनों मौजूद होती हैं और वास्तविक प्रगुहा पाई जाती है, यानी कि ये किस, यहाँ पे गुहा किससे बनती है? मीजोडर्म के टूटने से बनती है। शारीरिक संगठन अंगतंत्र स्तर है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर क्या है, ऑर्गन्स मौजूद हैं, मतलब यहाँ पे जनन भी हो रहा है, पाचन तंत्र भी है, परिसंचरण तंत्र भी है, है ना, उत्सर्जन भी है। शरीर क्या है, खंडों में बटा हुआ होता है, है ना, तो खंड भवन होते हैं यहाँ पर। अनुलंबीय और गोलाकार प्रकार की मांसपेशियां पाई जाती हैं जो कि गमन में सहायता करती हैं, उनको चलने फिरने में मदद करती हैं। हम्म, चलो जलीय प्राणी नेरिस में पार्श्वपाद यानी कि पैरापोडिया पाए जाते हैं, तैरने में सहायता करते हैं, ठीक है, यानी गति में सहायता करते हैं। बंद परिसंचरण तंत्र पाया जाता है क्योंकि क्या बताया था, यहाँ रक्त वाहिकाएं मौजूद होती हैं, है ना। उत्सर्जन वृक्क या नेफ्रिडिया से होता है, ठीक है। Annelida का शरीर नली के भीतर नली के समान होता है, ओके। तंत्रिका तंत्र में अग्र सिरे के पास एक तंत्रिका वलय और इसी से जुड़े शरीर की लंबाई में फैले और परस्पर जुड़े तंत्रिका रज्जु इनमें पाए जाते हैं, जो कि हमने बात करी थी ना, हाँ, कि इसमें तंत्रिका रज्जु पाई जाती हैं, तंत्रिका कोशिकाएं पाई जाती हैं, है ना, ठीक है। और इनमें लैंगिक विधि के द्वारा जनन होता है। और एग्जाम्पल क्या है इसके, नैरिस, फेरेटिमा यानी कि केंचुआ, हिरोडिनेरिया यानी कि जोंक, ठीक है ना, नेरिस, हिरोडिनेरिया, हिरोडिनेरिया, ठीक है, यानी कि जोंक, ठीक है। चलो, और इसी के साथ आज का लेक्चर क्या होता है, खत्म होता है। अब आप सभी अपनी अपनी सीट की बेल्ट को आराम से खोल सकते हो, यहाँ घूम सकते हो, वहां घूम सकते हो, नाच सकते हो, गा सकते हो, कूद सकते हो। लेकिन इसके बाद भी आपको एक और काम जरूर करना है कि आपको नहीं भूलना है इस लेक्चर को रिवाइज करना। कहीं भी डाउट होता है तो एक बार फटाफट से इस चैप्टर, इस लेक्चर को फिर से स्टार्टिंग से देख लेना, समझ में आ जाएगा। यहाँ पर कोई भी ऐसी चीज नहीं थी जो बहुत ज्यादा हाई फाई लिखी हुई थी, सब बहुत ही इजी लैंग्वेज में, बहुत ही छोटे-छोटे पॉइंट्स में लिखा हुआ है ताकि आप सभी को समझने में बहुत आसानी हो। हम्म, बाकी कोई दिक्कत हो तो क्या करना है अपने को, डाउटनट करना है, क्योंकि हम यही मिलेंगे आपको। हाँ, तो चलिए बच्चा लोग, आप इस लेक्चर को रिवाइज करिए, अच्छे से दोबारा पढ़िए, ठीक है। हम मिलते हैं अगले नए लेक्चर में एक और नए टॉपिक के साथ। तब तक आप मजे कीजिए, अच्छे से रहिए, अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए। हम आते हैं एक और नए टॉपिक के साथ, ठीक है। लेकिन इस चैप्टर को रिवाइज करना नहीं भूलना है। हम्म, चलो बाय बाय।